नमस्ते आप सभी का मेरे यूटूब चैनल एजूकेसनल न्यूज एंड अपडेट्स में मैं राहुल आरिये स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में हम दिल्ली के विभिन महाविद्यालेयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मांगे गए आवेद्नों के विशे में विचार करेंगे तो कर्मशह हम चलेंगे तो सबसे पहले जो महाविद्यालेयों है वह केशव महाविद्यालेयों केशव महाविद्याले में 18.1.2022 को एक नोटिस जारी किया गया अप्लिकेशन फोर एड़ोग के फैकल्टी इन्वाइटि इन डिपार्टमेंट ओफ मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में एड़ोग फैकल्टी के लिए अप अप्लिकेशन मांगे गए हैं तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं अपलिकेशन और अपलिकेशन फोर एडोग फैकलिटी एसिस्टेंट प्रोफेसर ओन एडोग बेसिज और इनवाइटिड इन डेपार्टमेंट ओफ मैथमेटिक्स फोर दा कोलेज अगेंस्ट ओन वैकैंसी इन जनरल ऩोबिसी कटेगरी तो जनरल और OBC category के लिए Mathematics Department केशव महाविद्याले में जो है आविदन आमंतरित किये गई हैं और उसके लिए यहाँ पर बता रखा है कि Mathematics में जो candidate है उसका specializes इन विशयों में होना चाहिए जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं उसके बाद महदपूर्ण बातों में यहाँ पर बता रहे हैं कि तो इसके लिए केवल वही candidate आविदन कर सकते हैं जो कि University of Delhi का जो minimum criteria बना रखा है उसको एक तो qualify कर रहे हैं और दूसरी वो जो है mathematics department के लिए जो एडोक का पैनल बना हुआ है उसमें उनका नाम होना चाहिए वो लोग इसके लिए आविदन कर सकते हैं दूसरी बात यहाँ पर है कि जो है इसके लिए जो आप है आपना आविदन है वो यह जो email ID यहाँ पर दे रखी है उनको 24 जनवरी 2022 सामचार बजे तक अपना बायो डाटा email के माधिम से भेज सकते हैं उसके बाद जो है आपको interview के लिए यहाँ पर बुलाया जाएगा कि interview का schedule क्या होगा वो आपको बाद में website के माधिम से या email आदी के माधिम से बता दिया जाएगा तो सबसे पहले तो आपको अगर आप mathematics department के ad hoc panel में हैं तो 24 जनवरी 2022 सामचार बजे तक आपको अपना जो बायो डाटा है वो इस email आईडी पर भेजना होगा और साथ में principal को भी आपको attach करना है cc carbon copy इनको भी भेजनी है तो अगले महाविद्याले की बात करते हैं उसके बाद जो दूसरा नोटीस है वो भी केशव महाविद्याले की तरफ से ही 19 जनवरी 2022 को जारी किया गया है इसमें application invited for assistant professor on ad hoc basis in department of computer science इसमें computer science department में जो application आमत्रित किये हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं assistant professor ad hoc basis department of computer science in following under respective categories तो ऐसी के लिए एक category एक candidate और EWS के लिए भी एक vacancy यहाँ पर है तो यहाँ पर कह रहे हैं कि वो फुल्फिल दा minimum eligibility criteria as required by university of Delhi and are registered in the appropriate ad hoc panel of university of Delhi तो जो candidate university of Delhi के computer science department के ad hoc panel में है वो इसके लिए आविदनाम कर सकते हैं और इसके लिए आपको जो है 25 जनवरी 2022 तक अपना जो bio data है वो email के माधिम से भेजना पड़ेगा तो इसके लिए आपको brief cv अपना जो bio data है वो category की certificate और जो आपका पैनल में जो नाम है जहां पर उसका screen short भेजना पड़ेगा और उसे संबंदित अन्य जो दस्तावे जवन को भेजने हैं और भेजने के लिए जो email हो आपको यहां पर दे रखा है तो यह दूसरी update थी आपके लिए जो कि केशो महाविद्याले से ही था इसमें computer application computer science department के लिए दो vacancy है अगले महाविद्याले की नमबर तीन पर हम बात करें तो मोतिलाल नहरू विश्विद्याले की तरब से 20 जनवरी 2022 को notice जारी किया गया है तो इसमें तो दिया गया है कि details and date of interview are appointment of ad hoc assistant professor in a department of commerce तो commerce department के लिए यहाँ पर एक vacancy अश्टी की है जिसके लिए 27 जनवरी को 10 बजगर 30 मिनट पर सुबह है जो है interview का जो है आउजन किया जाएगा तो यहाँ पर अश्टी का एक candidate जो की commerce विभाग में interview के लिए जा सकते है 27 जनवरी को चलिए अगले college की बात करते है चार नमबर पर बात करें तो जान की देवी memorial college है उसकी तरब से भी 20 जनवरी को एक notice जारी किया गया है इंट्रिवी फोर वाकिन इंट्रिवी अशिस्टेंट प्रोफेसर एड़ोग वेसिस पे इसके लिए भी जो है आविद नामत रित किये गए है या उसके लिए इंट्रिवी के लिए वाकिन बुलाया गया है commerce department में हश्टी की एक post है उसके लिए 28 जनवरी को गैरा बजे जो है इंट्रिवी होगा प्रिंसिपल ओफिस में तो इसके लिए भी आप अगर इलिजीबल है और आप अगर युनिवर्स्टी ओफ देली के एड़ोग पैनल commerce department के एड़ोग पैनल में है तो इसके लिए भी आप वहाँ पर जा सकते हैं तो ये थी आज आज आपके लिए कुछ अपडेट्स इसी तरह की अन्य अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रही धन्यवाद